नमस्कार, स्वागत है आपका न्यूज बाइस्कोप में। इस वक्त की तमाम बड़ी खबरों के साथ मैं नवीन। पटना विश्वविद्यालय छात्र संघ चुनाव के लिए मतदान की प्रक्रिया संपन्न हो गई है। देर रात तक चुनाव परिणाम आएगा। छात्र संघ चुनाव को लेकर छात्रों में गजब का उत्साह देखा गया है। मतदान के लिए कुल इक्यावन बूथ बनाए गए थे, जहां सुबह से ही छात्र छात्राओं की भीड़ देखी गई। सुरक्षा को लेकर हर बूथ पर महिला और पुलिस पुरुष बल के जवानों की तैनाती की गई थी। तो पटना विश्वविद्यालय छात्र संघ का जो चुनाव है वो संपन्न हो गया शांतिपूर्ण तरीके से। देर रात तक चुनाव के जो परिणाम हैं, चुनाव की जो नतीजे हैं वो भी आ जाएगा। छात्र संघ चुनाव को लेकर इस बार जो वोटिंग हुई उसमें छात्रों ने काफी बढ़ चढ़कर हिस्सा लिया। छात्रों के बीच उत्साह देखा गया। मतदान के लिए कुल इक्यावन बूथ बनाए गए थे, जहां सुबह से ही छात्र छात्राओं की जो भीड़ है वो देखी गई। सुरक्षा को लेकर हर बूथ पर महिला और पुलिस बल के जवानों की तैनाती भी गई की गई थी ताकि शांतिपूर्ण तरीके से चुनाव को संपन्न कराया जा सके और इसका नतीजा भी देखने को मिला। पटना विश्वविद्यालय छात्र संघ का जो चुनाव था उसे शांतिपूर्ण तरीके से संपन्न करवाया गया। और अधिक जानकारी के साथ हमारे साथ संवाददाता प्रणव जुड़ चुके हैं। प्रणव, शांतिपूर्ण तरीके से जो मतदान है वो संपन्न हो गया है, क्या इस वक्त वहां पर माहौल देखा जा रहा है?
देखिए, बिल्कुल पटना विश्वविद्यालय छात्र संघ चुनाव को लेकर मतदान की जो प्रक्रिया थी वो सुबह आठ बजे से दो बजे तक के लिए थी, लेकिन यूनिवर्सिटी प्रशासन की तरफ से स्पष्ट कहा गया था कि जो भी छात्र या फिर छात्रा लाइन में रहेंगे, एक बजे के पहले लाइन में लग जाएंगे तो जितने भी बच जाए वोटिंग उनकी चलेगी। यानी कि कह सकते हैं कि पटना वुमेन्स कॉलेज की अगर बात करें तो जो बूथ संख्या पांच है वहां पर अभी भी सैकड़ों की संख्या में छात्रा खड़े हैं, खड़ी हैं सुबह से ही और अपने मत का प्रयोग करने का इंतजार कर रही हैं। और भी बात करें मगध महिला की या फिर पटना विश्वविद्यालय में जो मतदान केंद्र बना है वहां की, तो वहां भी अभी छात्र हैं काफी संख्या में जो अपने मत का प्रयोग करने का इंतजार कर रहे हैं। तो आधिकारिक रूप से अगर बात करें तो यूनिवर्सिटी ने, यूनिवर्सिटी प्रशासन ने स्पष्ट कहा था कि दो बजे तक मतदान की प्रक्रिया हो जाएगी, लेकिन एक बजे तक जो भी लोग लाइन में लग जाएंगे वो मत का प्रयोग कर सकेंगे। अब किसी की भी एंट्री बाहर में यानी कि मेन गेट से मतदान केंद्र तक किसी की भी एंट्री नहीं होगी। अगर वो वोट का प्रयोग नहीं कर पाए हैं तो उन्हें वोट नहीं देने दिया जाएगा, लेकिन जो लोग अंदर हैं, जो लोग लाइन में लगे हुए हैं वो वोट कर पाएंगे। तो संभवतः कह सकते हैं कि, अ, महज आधे घंटे या फिर उससे कम समय यानी कि बीस से पच्चीस मिनट में जो भी तमाम मतदान केंद्र इक्यावन बूथ बनाए गए हैं, सभी बूथों पर जो वोटिंग है वो समाप्त हो जाएगी और उसके बाद जो भी बैलेट बॉक्स है उसको पहुंचाया जाएगा सीधे पटना के आर्ट एंड क्राफ्ट कॉलेज। वहां पर जब सारे बैलेट बॉक्स पहुंच जाएंगे, आधिकारिक टाइम है चार बजे, लेकिन संभवतः साढ़े चार बजे से या फिर पांच बजे से कह सकते हैं कि मतों की गिनती शुरू हो जाएगी और उसके बाद कह सकते हैं कि देर रात तक परिणाम जो है वो सामने आ जाएंगे। लेकिन फिलहाल अपडेट यही है कि, अ, कुछ बूथों पर मतदान जो है वो संपन्न हो चुका है। जो जानकारी अभी मिली है, लेटेस्ट अपडेट आपको बता दें कि करीब दस से ग्यारह बूथ ऐसे हैं जहां पर मतदान संपन्न हो चुका है, लेकिन अभी भी करीब चालीस ऐसे बूथ हैं जहां पर मतदान चल रहा है और महज पंद्रह, बीस से पच्चीस मिनट में जो वोटिंग की प्रक्रिया है वो समाप्त हो जाएगी।
धन्यवाद प्रणव हमारे साथ जुड़ने के लिए और इन तमाम जानकारियों के लिए।